तो एक adjustment है हमारा adjustment number 10 जो कि ज़्यादा मुश्किल नहीं आसान है और इस adjustment को देखते हैं और फिर टू भी continue आगे करते हैं कि किस तरीके से हम इसमें देखेंगे अभी तक हमने कौन-कौन सा adjustment कर दिया closing stock का कर दिया, prepaid expense कर लिया, outstanding expense कर लिया, bad debts कर लिया, provision for doubtful debts कर दिया, दोनों को mix करके कर लिया, interest on capital कर लिया, interest on drawing कर लिया और depreciation का कर लिया, depreciation का कर लिया है, अभी तक ही adjustment किया है अब इस adjustment को वैसे मैंने अपनी तरफ से नाम दिया है hidden adjustment hidden adjustment मैं इसलिए कहूँगा इसे, ध्यान से देखना आप, जो हमारे पास trial balance होता है हम generally adjustment उसी point को नाम देते हैं, अगर मैंने यहाँ पे यह आपके सामने एक trial balance बना है trial balance और यहाँ मैं debit लिख दूँ और credit लिख दूँ और यहाँ particular और suppose करो मैंने यहाँ पे लिखा loan और loan मैं credit में लिख दूँ तो इसका मतलब loan लिया है वो आगया मेरा suppose करो 50,000 और adjustment हम generally किसको बोलते हैं अगर trial balance है बाहर मैं कोई information लिख दूँ point number one जैसे लिख दूँ interest on loan 10% per annum तो बोलोगे sir हाँ यह adjustment है मैंने बोला कि आपको कैसे पता चला कि यह adjustment है आपने बोला simple sir first class में यह तो आपने समझाया था कि trial balance के बाहर जब कोई भी information given हो तो वो किसका काम करती है adjustment के मैंने बोला बिल्कुल ठीक है आपको याद है कि इसे adjustment बोलेंगे लेकिन sir इस adjustment को करना है कैसे नहीं करना वो तो हम देखेंगे लेकिन पहले समझतो लेकि hidden adjustment क्या है लेकिन कई बार examiner क्या करता है इसको यहाँ पे नहीं लिखता इसको इस तरीके से लिख देगा 10% loan तो कभी भी trial balance के अंदर कोई भी percentage दे दे तो वो उसी के equivalent माना जाता है जैसे की बाहर लिखा है भले ही मैंने बाहर नहीं लिखा percentage कहांगी वने trial balance के अंदर ही है यह भी adjustment का part माना जाएगा तो यह adjustment क्या examiner आपको बता रहा है कहीं पे कि यह adjustment है नहीं आपको खुद समझना पड़ेगा जी यह तो adjustment का part है तो बता नहीं रहा आपको खुद समझना पड़ेगा कि यह adjustment है इसलिए मैंने इसको नाम क्या दे दिया यह कौन सा adjustment माना जाएगा hidden यानि examiner नहीं बता रहा आपको समझना पड़ेगा यानि कोई भी ऐसा point हो जिसके आगे percentage गीवन हो उस पर adjustment होगा sir adjustment क्या होगा adjustment का मतलब इस 10% का मतलब है इसके उपर ब्याज आप इसके उपर ब्याज देंगे या लेंगे बताओ loan है यह कहा हमारा loan loan लिया है या दिया है मैंने loan लिया है तो मेरे उपर करजा है तो मैं ब्याज देना पड़ेगा ब्याज simple सा point है तो अगर इसके उपर मैं आपको ब्याज निकाल के बताओ तो आप बोलोगे sir simple है 5000 रुपे मैंने बोला कैसे आपने बोला के 10% निकाल दिया किसका 50,000 का तो हमारा आगया कितना 5000 रुपे अगर ये 5000 रुपे मैं ब्याज की बात करों इंटरस है तो बिजनस के लिए क्या है expense है या income तो trial balance के अंदर क्या आपको interest का नाम का कोई entry दिख रहा है नहीं दिख रहा है ना trial balance में इसका मतलब interest देना भूल गए इसका मतलब interest देना भूल गए है तो ये अपने आप में किसका part बन गया adjustment का सेम अगर मैं क्या करता कि मैं यहाँ पे interest लिख देता 5000 तो बताओ calculation में interest कितना निकलेगा 5 क्या trial balance के अंदर interest है है कितने का है यानि अब कोई adjustment नहीं है हमारा सब काम ठीक चल रहा है समझ मैं इस बात तो adjustment कब होता है एक तो percentage गीवन होगा तो adjustment तो होगा ही होगा लेकिन जरूरी नहीं हमें check भी करना पड़ेगा adjustment क्या है इसके उपर interest अगर interest पहले से ही trial balance में given है तो adjustment है और नहीं भी लेकिन अगर adjustment दिया ही नहीं मतलब interest आपका दिया ही नहीं तो 100% adjustment है क्योंकि interest देना चाहिए मैंने बोला अगर interest इसके अंदर given है तो adjustment है और नहीं नहीं कब 5,000 भी आज बनता है आपने पूरे कितने दिखा है 5,000 रुपे दिखा दिया है तो इसके उपर कोई adjustment नहीं बनता लेकिन मैं interest को दिखा दू कितना suppose 4,000 तो इसका मतलब क्या हुआ इसका मतलब हुआ कि इस loan के उपर मुझे 5,000 का ब्यास देना चाहिए था जिसमें से 4,000 ट्राइल में का मतलब क्या हो जो ट्राइल बैलेंस में देते हैं तो इसका मतलब होता है हमने paid कर दिया कितना paid कर दिया तो बताओ adjustment क्या है इसमें 1,000 रुपे का adjustment 1,000 रुपे दिया या नहीं दिया आपने बोला नहीं दिया तो जब कोई expense का payment नहीं करते तो उसको हम क्या बोलते है outstanding उसको क्या बोलते है outstanding तो सबसे पहले hidden adjustment क्या है समझ में आया hidden adjustment trial balance के अंदर अगर कोई loan या investment का point given हो तो उसपे percentage होगा उस percentage को हमें calculate करके समझना पड़ेगा फिर लिखना पड़ेगा अब percentage की बात के बाद यहाँ date भी हो सकता है जैसे मैंने लिख दिया 39 2018 इसका मतलब क्या है बताओ इसका मतलब है कि 10% वाला loan जो है वो 39 को लिया गया अब आप चेक करिए कि आपको accounting कब से कब करना है मैंने बोला जी accounting आपको करना है 14 2018 से लेखे 31 2019 तक का आपने loan कब लिया कहीं बीच में कब loan लिया बीच में किस date पे 30 September आप अगर इस date पे loan लेते हो तो आपकी liability यानि आपका जो ब्याज देना बनता है इस date के बाद पे ब्याज दे या पहले पे जब loan लेंगा उसके बाद पे ब्याज दे तो अब जो interest calculate होगा वो कितने time का होगा सिर्फ 6 month का और 6 month का मैं अगर interest calculate करूँ तो 50,000 पे 10 by 100 and 6 by जो आगया आपका 500, correct answer is तो क्या इस date का कोई importance है भी या नहीं है समझ में आ रहे है का importance है क्या इस percentage का कोई importance है यानि जब कभी भी trial balance के अंदर कोई date दे या percentage दे तो वहाँ पे adjustment involve होगा इस बात को हमेशा आपको क्या रखना है याद रखना है ठीक है, clear समझ में आ रहे है तो इस case में 2500 अब मुझे बताना इस 2500 रुपए का इस trial balance को देख के पता लग रहा है payment किया या नहीं किया बताओ इस 2500 रुपए का interest का payment हुआ या नहीं हुआ नहीं हुआ जवाब आएगा sir अगर payment होता तो trial balance के अंदर interest हमें दिखता जबकि trial balance में interest तो इसका मतलब क्या इस interest का payment हुआ है नहीं हुआ, simple जवाब तो इसका मतलब ये किस चीज का part माना गया 2500 नहीं दिया तो ये हमारा एक adjustment बन गया ये हमारा क्या बन गया एक adjustment बन गया समझ में आ रहे क्या point आपको लेखिन मैं अगर यहाँ पर क्या करता interest लिख देता 2000, बताओ अब क्या adjustment है 500 रुपे का adjustment होना बाकि है क्योंकि total ब्याज कितना payment करना था हमे 2500, जिसमें से 500 रुपे का ब्याज हम जिसमें से 2000 रुपे का ब्याज हम कैसे आप कह सकते हूँ कि आपने 2000 का ब्याज दे दिया क्योंकि trial balance के अंदर लिखा है trial balance के अंदर जो चीज़े लिखा होता है काम complete हो चुका है, done, सारी calculation done हो चुकी है तो 2000 का दे चुके है, तो 500 रुपे का यहाँ adjustment होगा जिसका क्या adjustment करेंगे, वो हम देखेंगे पहले समझतो ले, हमें किस point पर adjustment लेके जाना है थेक है न suppose करो, मैं यहाँ पर लिख दूँ 2500, अब बताओ कोई adjustment है क्या? नहीं है मैंने यहाँ कुछ नहीं लिखा, तब भी आपने बोला जी, adjustment है मैंने यहाँ पर same amount, कम amount लिखा तब भी बोला, जी, adjustment है same amount लिखा तो adjustment अब बताना मुझे, मैं यहाँ पर लिख दूँ अब इसका मतलब क्या हुआ? ज़्यादा payment कर दिया क्योंकि यहाँ का मतलब मैंने बताया था paid देना कितना था? दे कितना दिया? तीन हजार, यानि पान सो रुपए ज़्यादा, जब पान सो रुपए ज़्यादा दे दिया, तो हमारे लिए क्या माना जाएगा? assets prepaid होगा वो generally क्या होगा हमारा? prepaid, समझ में आ रहा है point तो हमारा topic क्या है? hidden adjustment और किसके उपर होगा? loan पे hidden adjustment क्यों? क्योंकि trial balance के अंदर जो information given होगा, उसके बाहर क्या given होगा? आपको rate given होगा, इसी rate से हमें पता चल जाएगा कि जी ये किस चीज का part है हमारा adjustment का part है चलिए, देखते हैं अगर आपका trial balance के given अंदर given है, तो एक ही हम point करेंगे सरिफ हम इसे दिखा देंगे profit and loss account के अंदर और के side debit side, समझ में आ रहा है आपको, क्योंकि ये क्यों दिखाया है क्योंकि भाई ये तो खर्चा है है के ने? क्योंकि ये expense है, तो कहा दिखा दिया profit and loss के debit side, clear अगर adjustment पे हुआ तो दो जगा entry ले जाएंगे एक तो profit and loss में जाएगा और एक balance sheet में जाएगा एक जाएगा हमारा balance sheet में और एक जाने वाला हमारा कहा profit अब आप मुझे बताना balance sheet में कहा जाएगा liability में जाएगा बिलकुल सही answer liability में, किस नाम से जाएगा outstanding के नाम से outstanding interest के नाम से क्या समझ में आ रहा है लेकिन P&L में ना समस्या है या तो interest में add होगा या तो interest में add होगा या तो full amount दिखाए जाएगा outstanding के नाम से अब कब interest में add करें और कब full दिखाए मानलो मैंने 10% loan लिखा पचास हजार date नहीं है तो इसका मतलब loan साल के सुरू से है ठीक है मैंने बता हो यहाँ कोई ब्याज बगरे नहीं लिखा तो क्या इस पे adjustment है पहले तो आप यह decide करो इसमें adjustment है या नहीं है है कैसे पता चला इसके आगे percentage है adjustment के स्चीज का यहाँ पे यहाँ पे interest का adjustment है जो की बता है आपने सर यहाँ पे तो 5000 रुपे का ब्याज होगा समझ में आरी बात आपको क्या 5000 रुपे का payment किया मैंने नहीं किया यह तमेंस इस 5000 रुपे पूरा adjustment का part है यहाँ तक समझ में आए आपको proper full amount क्यों बोला मैंने दूसरा example अगर by chance मैं यहाँ interest लिख दू interest लिख दू मैं suppose करो 3000 रुपे अब बताओ क्या करेंगे trial balance में जो 3000 है अब मैं इसका P&L बना के दिखाता हूँ P&L बना के दिखाता हूँ और clear हो जाएगा अब trial balance में हमारा interest है 3000 कहा जाना चाहिए trial balance वाला interest बताओ trial balance वाला कहा जाना चाहिए बताओ P&L के trial balance है तो trial balance के हिसाब से चलेंगे चाहिए कुछ भी हो रहा हूँ मैंने लिखा P&L के debit side में interest और interest amount लिख दिख दिया ultimately क्या हुआ मुझे बाज में पता चला यार total interest तो कितना था then हमें क्या करना चाहिए इसमें add कर देना चाहिए outstanding interest के नाम से कितना पूरे 5000 या 2000 only 2000 समझ में आए ये अब add in interest तो add कब करेंगे जब पहले से कुछ amount दे रखाओ the difference लेके add कर देंगे अब balance sheet के liability में दिखा देंगे बताओ 5 दिखाए 2 या 3 सिर्फ 2000 outstanding कितना होगा हमारा 2000 रुपए होगा समझ में आया तो interest on loan होगा तो अगर adjustment में given है तो P&L में जाएगा एक P&L में कहा जाएगा या तो add हो जाएगा interest में add कब होगा जब पहले से interest होगा तभी तो add करोगे और पहले से interest अभी हो सकता है जब trial balance के अंदर given हो या तो अगर trial balance में given नहीं था तो add तो कहीं कर नहीं सकते तो पूरे amount को दिखा देंगे किस नम से outstanding interest के नाम से दूसरा balance sheet के liability में as an outstanding interest के नाम से show हो जाएगा लेकिन अगर trial balance में given हो तो कहाँ चलेगा PL के debit side एक extra वाला भी दिखाए था वो बस आप मैं ऐसे orally बता देता हूँ अगर माल लो यहाँ पर मैं payment दिखा दूँ 6,000 तो 6,000 दिखाऊँगा तो P&L में कितना लिखूँगा मैं 6 यहाँ से क्या होना चीए minus plus और second entries की कहाँ पर asset side दिखा देंगा जो की common है generally ऐसा होता नहीं कि मेरा ब्याद 4 बन रहा हो और मैं 6 देदू किसी को जाके ऐसा तो होता नहीं है तो out sending वाला concept तो बनता है prepaid वाला examiner देदे तो हो सकता है real life में बहुत real case होता है देखने को मिले समझ भाए है चलिए अब यह था adjustment number 10 10 के बाद हम देखेंगा adjustment 11 एक बार पहले इसको note करिए फिर adjustment 11 देखते है इसके अंदर आप थोड़ा और add कर देना मैंने profit and loss लिखा है तो यह profit and loss किदर होगा debit side में रहेगा बस इस बात का ध्यान लखना है अपने ठीक है profit and loss के debit side next adjustment ध्यान से देखेंगे adjustment number 11 मैं आपके सामने trial balance बनाता हूँ अब trial balance में आपको ज़्यादा समझाने की जुरत नहीं है आपको समझ में आ जाएगा कि कब adjustment है कब नहीं है आप investment का मतलब जानते हो क्या होता है investment जब किसी के पास भी extra पैसा बच जाए सारा काम करके तो वो कहीं न कहीं जमा कर देता है तो उसको investment बोलते है तो investment कई बार हम ना bank वगरा में भी कर देते है तो वहाँ fixed deposit के नाम से जाना जाता है investment आपके घर में भी आपने देखा होगा FD वगरा जिसको FD भी बोल देते हैं कई बार तो उस पे ना हमें ब्याज मिलता है तो suppose करो मैंने यहां पर लिखा है 10% FD तो बताओ आपके घरवाले अगर FD deposit करवाते हैं तो liability है उनके लिए assets है assets है क्योंकि वो ले लेंगे बाद में bank से मान लो 50,000 का same example रखते हैं अब simple मुझे बताना point of view company, point of view firm के adjustment है या नहीं है क्यों क्योंकि इसके आगे rate आ गया अब rate का मतलब यहां पर क्या calculate होगा interest क्या calculate होगा अब समझ से आपको मेरी problem यह है कि मुझे समझ में नहीं आ रहा है कि interest देना है फिर यह interest लेना है बताओ लेना है exactly correct answer के interest हमें लेना है क्योंकि मैंने FD किया है तो मुझे interest मिलेगा मुझे interest लेना है यहां तक समझ में आया point अब यहां पर क्या मैंने interest ले लिया है नहीं लिया अगर लिया होता तो मुझे trial balance के लिखा होता अगर मैं बोलू मेरा interest लेना interest receive बनता है total 5000 तो मैं क्या गलत बोल रहा हूँ यहाँ पे नहीं 5000 यह adjustment का part है मेरा 5000 लेकिन अगर मैं यहाँ पे interest लिख देता तो बताओ मैं interest कहा लिखता है credit में 5000 तो अब बताओ क्या adjustment है मुझे interest लेना कितना चाहिए था और जबकि मैं receive कितना कर चुका हूँ तो no it is not adjustment यह adjustment का part लेकिन अगर मैं यहाँ लिखू 4000 तो बताओ है क्या adjustment है 1000 एक हजार रुपे मुझे और लेने होंगे तो मेरे इसाब से interest on loan वाली का जैसा ही है सारा concept लेकिन debit credit में बस फारक आएगा अगर trial balance में दे रखा हो क्योंकि यह income है तो P&L के किस side लिखेंगे clear और अगर अगर adjustment में दे रखा हो तो एक तो P&L के credit side में जाएंगे और एक balance sheet के asset side और इसके उपर interest जो होता है उसको हम बोलता है accrued interest assets में किस नाम से दिखाएंगे accrued interest के नाम से और trial P&L के अंदर दो point हो सकता या तो हम full दिखा दे या फिर हम add कर दे in interest ठीक है ना अब मैं दोनों का एक एक example बतायता हूँ जैसे suppose करो मैंने कुछ भी नहीं दिखाया कुछ भी नहीं दिखाया तो इसका मतलब पूरा ही बाकी है तो एक तो P&L मैं बनाऊंगा तो मैं P&L के अंदर किस side दिखाऊंगा suppose करो ये मेरा P&L है तो मैं profit and loss के किस side दिखाऊंगा buy side में किस नाम से accrued interest के नाम से मैं दिखाऊंगा यहां पर accrued interest के नाम से ठीक है और accrued interest से कितना दिखाऊंगा मैं पूरे 5000 रुपए समझ में आये क्या इसकी double entry करनी चाहिए क्या हमें बताओ पहले बताओ मेरा question यह रहा adjustment है क्या double entry करनी चाहिए करनी चाहिए दूसरी entry कहां ले जाएंगा accrued interest की balance sheet के asset side ले जाएंगा समझ में आ रहा है आपको दूसरा concept यह हो सकता है maybe मैं पहले से यहां पर interest दिखा दूँ आपको और मैंने interest यहां पर दिखा दिया suppose करो 2000 रुपए तो पहले जो interest दिखा रखा है वो तो trial में है तो trial को तो इसके according कर लेंगे तो मैंने यहां by side में interest दिखा दिया और interest कितने का दिखा दिया लेकिन हिसाब किताब लगाएं तो बंता कितना है इसका मतलब 3000 रुपए और मुझे इसमें add करना चाहिए तो मैं P&R के credit में क्या करूँगा add कर दूँगा accrued interest कितने add कर दूँगा accrued interest 3000 clear 3000 रुपए interest accrued कर देंगे क्या यह 2000 adjustment का part है यह 3000 3000 3000 तो 3000 की double entry करनी चाहिए हमें 3000 कहा दिखाएंगे balance sheet के clear अगर date होता इसके नीचे given तो जो हम interest calculate करते according to date according to date हम यहाँ पे calculate करेंगे यानि 2 month हो सकता है 5 month हो सकता है 9 month हो सकता है उसके हिसाब से आपको आना चाहिए कैसे निकालेंगे clear तो चलिए आप note करिए hidden adjustment का part 2 है interest on investment किसी investment पे अगर interest मिले तो कैसे करेंगे अभी हमने आपका interest on investment किया था अब इसके बाद देखते हैं हम कौन सा assets include in purchase पहले concept देखते हैं वैसे इसका अगर मैं करने का जैसे देखो मेरा pattern है मैं उसी तरीके से लिखवाऊंगा कि अगर given हो adjustment में तो क्या करेंगे और given हो trial में तो इस तरीके का हमारा pattern चलता आया था लेकिन अब trial में ये point तो नहीं given होगा ये given हो सकता है सरिफ adjustment में अब वो pattern नहीं है अब इस adjustment से मैं change करूँगा या given trial या adjustment में नहीं होगा कहां सरिफ adjustment में तो दो entry करेंगे कहां कहां दो entry करेंगे वो अभी हम देख लेंगे ठीक है पहले ये देखते है concept क्या है देखो suppose करो आप मुझे बताना मैं एक situation create करके बताता हूँ आप बताना गलती करी या नहीं करी और गलती करी तो क्या गलती करी और उसको rectify कैसे किया जाएगा ये बताना मान लेते हैं एक person है Mr. Ram और इसका एक business है ध्यान से सुनना आप देखते हैं सबसे correct answer कौन देता है इसका ये इसका business है और business किसका है stationery का है यानि ये books, pencil, register ये सब sold out करता है राम क्या करता है सबसे अगर मैं पहले point बता हूँ तो राम का क्या काम है दुकान पे बैठना और दुकान पे बैठके क्या करना customer को handle करना समान देना लेकिन ये बहुत परिशान है जब से GST आया है GST आया है तब से परिशान है किस बात को लेके आप accounting करनी पड़ेगी computer पे entry करना पड़ेगा हाथ से पहले तो क्या करते थे परची बना कर देते थे लेकिन आप bill देना पड़ेगा तो इस बात को लेके परिशान है ये तो इसको किसी ने suggest किया कि यारे GST आया तो आप चिंता क्यों करते हो आप computer लिया हो और एक आप काम कर लो या कोई accountant रख लो अपने दुकान में और उसको थोड़े से पैसे दे देना आपका काम भी असान हो जाएगा एक आपका worker भी हो जाएगा सारा काम भी maintain हो जाएगा राम ने बोला आइडिया तो ठीक है लेकिन salary बगरा देना पड़ेगा और computer कोई मुझे knowledge भी नहीं है बोला आपको knowledge से क्या लेना देना आपका जो accountant होगा जो accountant होगा उसकी जिम्मेदारी होगी ना आप देख देख के सीख लेना जब सीख जाओगे तो निकाल देना इसे खुद ही कर लेना ठेक है तो ये किसका का idea किसी ने इसको दिया अब इसना बोला बात तो ठीक है GST आगया आप तो करना ही पड़ेगा follow नहीं तो फिर punishment penalty और भी बहुत सारी jail भी जाना पड़ सकता है तो बोला बिना कुछ करे jail जाना ठीक नहीं है तो एक काम करते हैं इसके ने सोचा computer ले आते हैं ये अपने दुकान का समान जहां से लाता था मान लेते हैं कि ये अपने दुकान का समान लेके आता था चांदनी चौक से या फिर आपका मान लेते हैं न्यू डेली से न्यू डेली तो नहीं ओल्ड डेली आपको पता होगा ओल्ड डेली के अंदर बुक्स बगेरा जो है और बहुत सारी चीजे का सबका होलसेल मार्केट है तो वहाँ से समान लाता था अपने दुकान पर बेचता था ओल्ड डेली में एक दुकानदार है जिससे कि इसका बहुत टाइम से सारा डीलिंग चल रहा है दुकानदार का और इस दुकानदार की अगर मैं बात करूँ तो दो दुकाने है एक दुकान इसकी है स्टेशनरी की सेपरेट और उसके साथ में एक दुकान और है इसकी और यहाँ पर यह कंप्यूटर वगरा बेचता है और यहाँ पर बेचता है वो स्टेशनरी ठीक है अब बिचारा राम परेशान होके यहाँ पर आता है और यह क्या बाते करता है राम परेशान होके के यार मेरे दुकान पर तो काम बढ़े गया है अब तो मैं आपसे समान ले रहा हूं लेकिन मुझे computer भी खरीदने जाना है अभी हाँ से आप से समान लेने के बाद तो old Delhi का जो ये businessman था Mr. Shiam ये बोलता है आप कहां जाओगे जब मैं बैठा हूं तो मैं दूँगा आपको computer आपको कहीं जाने की जुरत क्या है आपको समान लेके computer लेने जाना है तो आप मत जाओ कहीं मैं देता हूं computer हमारी दुकान साथ वाली अपनी तो दुकान है आपको पता नहीं था क्या आप यहीं से लो सस्ते में दिलवा दूँँ आप तो मेरे पुराने ग्राहा को राम ने सोचा बात तो ठीक है यहीं से computer भी ले लेते हैं इसको बोला जाओ मेरी दूसरी दुकान में और computer पसंद कर लो जो भी अच्छा लगे क्या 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 configuration है मेरा वहाँ पे लड़का बैठा वा है वो सब कुछ समझा देगा राम ने गुला ठीक है आप मेरा समान निकालो और फिर मैं देखता हूँ इस दुकानदार ने अपने दुकान से जो भी था समान सारा इसको निकाल दिया जो भी books बगेर था गुड्स निकाल के एक pack कर दिया डबे में राम यहां आता है और राम यहां पर आके computer पसंद करता है और इसको एक laptop पसंद आ जाता है और laptop इसने decide किया कि ये laptop जो है मुझे पसंद आया है और ये laptop ये लेगा लैपटोप पसंद आ गया इसको इसने क्या कराई ये लैपटोप ले लिया और लेने के बाद इस दुकान पर अगेन आ जाता है बोलता सर मैंने को लैपटोप बड़ा पसंद आया मुझे तो पता ही नहीं था आपका ये काम है और laptop लेके बोलता है चलो अब बताओ कितने पैसे देने है अब जो श्याम है दुकानदार इसने bill बनाया ये था total पचास अजार रुपे का समान इसका और laptop की कीमत था माल लेते हैं कि 30 अजार रुपे इतना बढ़िया नहीं लिया थोड़ा ठीक ठाक था इसने एक bill generate किया आपने करा है ने subsidy book उसमें bill कैसे बनाते पता ही है quantity date ये सारी चीज़े एक bill generate किया और bill generate करके यहाँ पर नाम लिख दिया राम राम लिखने के बाद total bill बना के दे दिया इसको पचास और तीस 80 अजार रुपे का इस bill को ये क्या करता है अपने accountant को दे देता है accountant एक काम करो आप entry करो आपको जिसलिए रखा है सिर्फ वो काम करो आप entry इसने बहुला ठीक है सर मैं entry करता हूँ इसने बनाया एक trading handle एक बनाया trading account तो इसने bill इसको लाके दिया और इसने सीधा लिखा यहाँ पे purchase किया है purchase मुझे पता है कहा जाना चीए purchase बताओ trading account में इसने क्या करा सीधा purchase लिखा two side में लिखा और 80 अजार रुपे इसने लिख दिया और accountant ने बोला जी आपका काम done कर दिया है accountant ने all दो सारे समान को चेक किया entry करा सब purchase बज़े सब कर दिया done इतना करने के बाद राम जो है इस accountant को डाटने लगता है अब बताओ accountant की गलती क्या है accountant की गलती क्या है assets को जोड दिया कहा पे जोड दिया उसने purchase में जबकि उसे क्या करना चाहिए था accountant को यहां पे कितना दिखाना चाहिए और बाकी कहां दिखाना चाहिए balance sheet के assets में यानि गलती पता चलेगी आपको इसमें क्या है इसको ठीक किया जागी है कैसे जाएगा यहां से क्या हो और दूसरी entry balance sheet के assets side में किस नाम से computer के नाम से तो देखो हमारा है तो इसको rectify करेंगे तो अभी आपने मुझे जवाब दिया सर एक काम करो trading account में जाओ आप मैंने बला बिल्कुल ठीक मैं trading account में जाता हूँ वहाँ पे less कर दो किस से from किस से करो मैं less क्या समझ में आई यह आपने दूसरा जवाब दिया सर एक काम करो balance sheet में चले जाओ अब तो आपको सब पता चल ज्वेए इसमें balance sheet में कहां दिखाो asset side अब accounting को डाटने के बाद accounting जो है संबल संबल के काम करने लग गया आगे की कहानी देखते हैं आप संबल संबल के काम करने लग जया उसने इसको तो ठीक तो कर दी, आप depreciation भी लगाना है बात तो सही है, computer assets है, assets पे तो depreciation लगना चाहिए नीचे लिखा था, adjustment में, इसने बोला कि भाई, एक काम करो सारे assets पे 10% depreciation लगा दो तो जितने दिन assets यूज़ करोगे, उतने time के depreciation लगता है अपने depreciation chapter में सीखा है, अगर 6 मेने का use है, तो 6 मेने, 3 मेने use है जो 3 मेने, अब accountant के mind में question चल रहा है भाई, ये assets कब खरीदा, कब बेचा इसने date, bill का मानलो नहीं पता अगर suppose करो ये जो assets के अंदर जुड़ा हुआ है, ये जुड़ा हुआ है 30 September को तब तो accountant को कोई attention नहीं है, वो कितने मेने का depreciation चार्ज करेगा 6 मेने का चार्ज कर देगा, लेकिन bill के उपर date नहीं डला हुआ उसे पता ही नहीं है के भाई, ये assets कब खरीदा गया तो हमें ऐसे case में अजम्शन लेना पड़ेगा अब अजम्शन क्या ले, या तो मान लो सुरू में खरीदा है या मान लो साल के end में खरीदा है अगर सुरुवात में खरीदा है तो depreciation कितना लगाएंगे पूरे एक साल का, अगर end में खरीदा है तो depreciation नहीं लगाएंगे, यहीं होगा ना तो आपका काम आसान किस में होगा? एंड में खरीदने में तो आप नीचे नोट दोगे ऐसे सिचुवेशन में वी एजूम देट मसीनरी या कम्प्यूटर विल बी पर्चेस एड दे एंड अफ दा और डेप्रीशेशन मत लगाना लेकिन अगर स्टार्टिंग में अजूमशन लेते हो तो डेप्रीशेशन लगा के दो एंट्री करोगे एक पी एंडल के डेपिड में और एक इसमें से क्या कर दोगे लेस यही सिखेने हमने तो अब डेप्रीशेशन का अगर पॉइंट आता है तो आपको वहाँ पे अलर्ट रहना है या तो डेप्रीशेशन लगाया जा सकता है according to date अगर date गीवन है अगर date नहीं गीवन तो कैसे लगाएंगे डेप्रीशेशन हम डेप्रीशेशन नहीं चार्ज करेंगे अजंशन ले लेंगे तो देखो इसके नीचे नोट लिखता हूँ मैं नोट क्या लिखूँगा मैं इसमें नोट ये है मेरा अगर आपको date गीवन है तो क्या करोगे in case date of purchase given in case date of purchase given then depreciation calculate according to according to किसके बताओ अगर date given है तो हमें depreciation calculate करना according to date के समझ में आ रहा है कैसे? 6 मैने कदो 6 मैने, 3 मैने note number 2 in case date not given तो बताओ कैसे निकालेंगे then we will assume क्या assume करें बताओ machinery purchase या acid purchase at the end of year then अगर end of year मानने तो के depreciation लगाना पड़ेगा then no need to charge depreciation then no need to charge depreciation क्या समझ में आया अब मेरा एक question और है इसका जवाब देना ये मेरे पास एक balance sheet है एक machinery है मान लेते हैं पचास अजार रुपे का ये मेरा balance sheet है तो ये पहले से machinery था मैंने लिखा one machinery costing 10,000 include in purchase ये word लिखा मैंने तो एक machinery है जो की include purchase में तो कैसे इसको ठीक करें purchase से minus कर देंगे जहां भी होगा और यहां पही क्या करेंगे add machinery अब बताओ जो पहले से given इस पर तो साल का debt लगेगा ही लगेगा क्या इस वाले पर लगाएंगे debt नहीं लगाएंगे ऐसे situation में debt किस पर लगाना है will be charged 10% on closing balance अब मुझे जवाब दो depreciation 50 पर लगाएंगे या depreciation 60 पर लगाएंगे date नहीं है तो नहीं 50 पर या 60 पर लगेगा तो है 50 या 60 पर बताओ देखो mix answer 50 और 60 सबसे पहले हमें समझना चाहिए closing balance क्या होता है अगर closing balance हमें पता चल जाए तो फिर हमें पता चल जाएगा किस पर लगाना चाहिए तो closing balance होता है 31 March सब कुछ जोड घटा करके जो बचता है उसे closing balance बोलते है तो यहाँ पर जोड के कितना बन रहा है तो depreciation will be charge 60,000 समझ मैं 60,000 पर हम क्या करेंगे depreciation charge करेंगे अगर मैं बोलू depreciation will be charge on opening balance तो opening balance वो balance होता है जिसमें कोई चीज़े जुड़ा तो फिर किस पर लगेगा तो देखों यहाँ पर depreciation पर examiner आपको फसा सकता है कई बार बोलेगा depreciation closing balance पर तो समझ जाना भाई अब date नहीं है तो कोई दिक्कत नहीं है लेकिन in case अगर मैं आपको यहाँ पर date भी दे दूँ के machinery मैंने खरीदा है 30 September को और last मैं बोल दूँ के depreciation charge होगा closing balance पर date किसी काम का नहीं है क्योंकि उसने बोल दिया closing balance पर charge करो तो यानि मैं 60,000 पर ही charge करके उसको दिखा दूँगा समझ मैं आई बात तो closing balance का जब दे रखा हो तो date irrelevant हो जाता है वैसे according to date तो यह adjustment number था हमारा 12 assets include in purchase चलिए फटा-फट से note करिए